हेलो स्टूडेंट्स, एनसीईआरटी गणित वर्ग छः में आपका स्वागत है। आज हम प्रश्नावली 1.1 को हल करेंगे। तो प्रश्न संख्या एक में है, रिक्त स्थानों को भरिए, मतलब खाली स्थान में हमें उचित आंसर को भरना है, ठीक है। तो यहाँ प्रश्न संख्या ए में है, एक लाख बराबर खाली स्थान दस हजार, मतलब ये कि एक लाख जो है किस संख्या के बराबर दस हजार है, ठीक है। तो इसे ज्ञात करने के लिए आपको, ठीक है, एक सारणी की आवश्यकता होगी, ठीक है। तो आप इस सारणी की मदद से सारे क्वेश्चन को आप एक में जितना भी है ए से लेकर ई तक को आप हल कर सकते हैं। तो आप इसे नोट कर लें या आप इसे स्क्रीनशॉट भी ले लें, आपको बनाने में बहुत ही सुविधा होगा, ठीक है। तो स्क्रीनशॉट लेने से अच्छा है कि आप इसे अपने दिमाग में रख लें, ठीक है। तो आप इसे नोट कर लीजिए, ठीक है, आपको बनाने में सुविधा होगा इस तरह से, ठीक है। चलिए अब इसे हम शुरू करते हैं। ये थोड़ा सा आप इसको पहले समझ लीजिए। यहाँ पे था इकाई, ठीक है, यहाँ पे है इकाई। इकाई का मतलब कितना होता है, एक होता है। दहाई के मतलब दस, सैकड़ा मतलब सौ, हजार मतलब एक हजार, या इसे हम वन के भी बोलते हैं, ठीक है। दस हजार को हम कितना बोलते हैं, दस के, लाख सौ के बोलते हैं, ठीक है। और इस तरह से अगला है दस लाख, दस लाख को हम वन मिलियन भी बोलते हैं, यानी एक मिलियन बोलते हैं, ठीक है। करोड़ को हम बोलते हैं दस मिलियन, दस करोड़ को हम बोलते हैं कितना, सौ मिलियन, ठीक है। अरब मतलब एक अरब को हम एक बिलियन बोल सकते हैं और दस अरब को बोलेंगे दस बिलियन, ठीक है। तो आशा है कि आप इस सारणी को आप अच्छी तरह से समझ लिए होंगे। आप चलिए क्वेश्चन को हल करते हैं। क्वेश्चन एक में है एक लाख, ठीक है। तो चलिए इसे हम कच्चे रफ पे समझ लेते हैं, ठीक है। तो चलिए इसे हम बनाते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है एक लाख, ठीक है। कितना लिखा हुआ है, एक लाख। तो एक लाख किस प्रकार होता है, ठीक है। तो एक लाख पे पाँच जीरो होता है। कितना जीरो होता है एक, एक लाख पे, पाँच जीरो, ठीक है। तो आप यहाँ पे पाँच जीरो नोट कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद आप देखना है कि यहाँ जो है दस हजार है, ठीक है। तो हजार को क्या करेंगे, हजार में कितना संख्या जीरो होता है, तो आप कहेंगे तीन जीरो, ठीक है। तो तीन जीरो को कट कर लेंगे, ठीक है, इस तरह से। फिर अगला कितना है, दस, तो दस में एक जीरो होता है, तो एक जीरो और क्या कर लेंगे, कट कर लेंगे। तो शेष कितना बच जाता है, दस, ठीक है। तो आप यहाँ पे दस भरेंगे। तो इस तरह से आप क्वेश्चन ए नंबर को आसानी से हल कर पाएंगे। देखिए यहाँ पे लिखा गया एक लाख बराबर होता है दस, दस हजार होता है, मतलब एक लाख बराबर वह संख्या जी है जो दस दस हजार को पूरा करता है। अगर आप इस मेथड से आप नहीं समझें, चलिए दूसरा नियम से बनाते हैं। यहाँ लिखा हुआ था एक लाख, तो एक लाख पे हम कितना जीरो लिखते हैं, पाँच जीरो।
ठीक, फिर बट्टे के रूप में लिखेंगे कितना, दस हजार है, तो यहाँ लिखेंगे दस हजार, गुने में लिखेंगे हजार, तो यहाँ है हजार, हजार पे इस तरह से तीन जीरो। अब यहाँ से क्या करना है, तीन जीरो को यहाँ भी कट कर देना है, एक जीरो यहाँ से कर देना है, फिर शेष कितना बच गया, दस। तो देख रहे हैं आप, सेकेंड मेथड भी है, आप चाहे तो इस नियम से भी बना सकते हैं या इस नियम से भी बना सकते हैं, आंसर एकदम सेम ही आ रहा है, ठीक है। अब चलिए क्वेश्चन नंबर बी की ओर। तो क्वेश्चन बी में है एक मिलियन, कितना है, एक मिलियन। तो एक मिलियन में कितना जीरो होता है, छः जीरो, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, छः जीरो रखेंगे, तो एक दो तीन चार पाँच छः। इसी प्रकार से यहाँ भी क्या कर रहा था, सौ हजार। तो पहले हम हजार जीरो यानी कि तीन जीरो को कट कर लेंगे, ओके। अब यहाँ है सौ, तो सौ में कितना जीरो होता है, दो जीरो होता है, तो यहाँ भी हम दो जीरो को कट करेंगे। तो देखिए यहाँ भी आ गया मेरा कितना, दस आ गया है। तो आप इस तरह से क्वेश्चन बी में भी आप दस भरेंगे, ये मेरा क्या है, सही है। अब क्वेश्चन नंबर सी में है एक करोड़, कितना लिखा हुआ है, एक करोड़। तो एक करोड़ पे कितना जीरो होता है, तो आप कहेंगे कितना, सात जीरो। तो यहाँ पे आप लिखेंगे सात जीरो यानी एक, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है। आप चाहें तो इसे काउंटिंग कर लें, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़। देखिए करोड़ आ गया ना। अब करोड़ के बाद जो पूछ रहा था वो संख्या कौन है, वहाँ लिखा हुआ है कितना, दस लाख। तो लाख पे कितना होता है, पाँच जीरो। तो क्या करना है, यहाँ से हमें एक दो तीन चार पाँच, पाँच जीरो को कट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, यहाँ लिखा हुआ है कितना, दस, तो दस में एक जीरो होता है, तो फिर दस का एक जीरो कट कर लेंगे। तो यहाँ भी हमारा जो है क्या है, दस आ रहा है, ठीक है। तो आप यहाँ भी क्या कर लेंगे, दस को भर लीजिएगा, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर डी में है क्या है, थोड़ा सा स्क्रॉल कर लेते हैं जिस हिसाब से आपको दिखेगा इस तरह से। चलिए अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर डी में है एक करोड़, ठीक है। तो एक करोड़ को आप यहाँ लिखेंगे, तो यहाँ एक दो सॉरी एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है, ये सात, एक करोड़ हो गया। अब यहाँ लिखा हुआ था मिलियन, कितना लिखा हुआ है, मिलियन। तो मिलियन पे कितना जीरो होता है, छः जीरो होता है। तो छः जीरो को आप क्या करेंगे, कटें तीन तीन छः, ठीक है, इस तरह से आप काट दिए। शेष कितना बच रहा है, दस। तो आप यहाँ भी क्या करेंगे, दस रख लेंगे, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर ई में है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर ई में है एक मिलियन, कितना, एक मिलियन। तो एक मिलियन में कितना जीरो होता है, एक मिलियन में कितना जीरो? चलिए तो आप बोलेंगे कितना, छः जीरो, है ना। तो यहाँ पे छः जीरो रखेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक। तो छः हो गया। अब यहाँ पे क्या करना है, कट करना है ना जीरो को। तो यहाँ लिखा हुआ है कितना, लाख, तो लाख पे कितना होता है, पाँच जीरो। तो क्या कर देना है, इस पे हमें पाँच जीरो, है ना, यहाँ पाँच जीरो को कट करना है, तीन दो पाँच। तो इस तरह से आप यहाँ भी दस आ गया है, तो सारे क्वेश्चन बन चुका है। तो आशा है कि आप क्वेश्चन नंबर एक का ले यहाँ से ए और ई यानी कि यहाँ तक आप हल कर लिए हैं, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर अब दो नंबर करते हैं, तो क्वेश्चन को लिख लेते हैं।
प्रश्न संख्या दो में है, सही स्थानों पर अल्प विराम लगाते हुए संख्यांकों को लिखिए, ठीक है। प्रश्न संख्या एम है तिहत्तर लाख पचहत्तर हजार तीन सौ सात, ठीक है। यहाँ प्रश्न संख्या जो है अल्प विराम, मतलब इन चीज़ में जो हमें संख्या प्राप्त करना है, जो अंक प्राप्त करना है, उसमें हमें अल्प विराम लगाना है। तो चलिए प्रश्न को हल करते हैं, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है तिहत्तर लाख पचहत्तर हजार तीन सौ सात, ठीक है। तो यहाँ चलिए हम भारतीय संख्या पद्धति के द्वारा हम इसे लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम इस संख्या यहाँ पे हम लिख लेते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे लिखेंगे हम तिहत्तर लाख पचहत्तर हज़ार तीन सौ सात। तो किस तरह से लिखना है, ठीक है। यहाँ पे लिखना है तिहत्तर लाख, यहाँ तिहत्तर है तो यहाँ पे क्या लिखना है, तिहत्तर, ठीक है। उसके बाद क्या लिखना है यहाँ पे, पचहत्तर हजार, तो यहाँ लिखेंगे पचहत्तर, पचहत्तर हजार तीन सौ सात। यहाँ क्या लिखना है, तीन सौ सात, ओके। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, अल्प विराम का चिन्ह प्रयोग करना है। तो भारतीय संख्या पद्धति में जो होता है सैकड़ा, इकाई दहाई सैकड़ा के बाद अल्प विराम लगाया जाता है, उसके बाद दो दो संख्या के बाद अल्प विराम लगाया जाता है, ठीक है। तो इस तरह से हमारा आंसर आ गया। तो आप यहाँ लिख सकते हैं तिहत्तर अल्प विराम, ठीक है, पचहत्तर हजार, तो यहाँ लिखेंगे पचहत्तर अल्प विराम, उसके बाद तीन सौ सात है तो यहाँ लिखेंगे तीन सौ सात, ओके। अब चलते हैं प्रश्न संख्या बी में। यहाँ लिखा हुआ है नौ करोड़ पाँच लाख इकतालीस, ठीक है। तो यहाँ पे हमें लिखना है नौ करोड़। चलिए इसको किस तरह से लिखा जाएगा, चलिए इसको भी हम, इसे भी हम समझ लेते हैं। यहाँ पे हम लिखेंगे जीरो को नौ करोड़ पूरा लेते हैं, ठीक है। एक दो तीन चार पाँच छः सात, आठ, ठीक है। अब देखते हैं कि यहाँ करोड़ पहुँचा या नहीं। इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, करोड़, ठीक है, ये करोड़ पे आ चुका है। अब हमें यहाँ पे संख्या बैठाना है, ठीक है। नौ करोड़ बोला गया है, कितना बोला गया है? नौ करोड़, तो यहाँ लिखेंगे नौ, ठीक है। आगे लिखा हुआ है पाँच लाख, क्या लिखना है? पाँच लाख, तो यहाँ पे हमें लिखना है पाँच। तो लाख में कितना जीरो होता है? तो पाँच जीरो, तो यहाँ पे क्या करना है? पाँच जीरो लगाएंगे, एक दो तीन चार पाँच, हो गया। अब यहाँ पे देखना क्या है, लिखा हुआ है इकतालीस, ठीक है, पाँच लाख इकतालीस, तो यहाँ लिखेंगे इकतालीस समझने के लिए, ठीक है। अब यहाँ पे हमको पहुँचाना है नौ करोड़ पाँच लाख इकतालीस, देखते हैं इसे काउंटिंग करके आ रहा है या नहीं। तो इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, करोड़, दस करोड़, ठीक है। हमें तो चाहिए सिर्फ नौ करोड़, यानी इकाई के अंक में, यहाँ तो दस की पार चल गई, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करना है, हमें संख्या को सही मान बैठाना है। तो यहाँ पे हमें क्या लिखना है, सॉरी यहाँ पे लिखना है नौ फिर जीरो पाँच, ठीक है, क्योंकि हमको करोड़ पहुँचाना है ना, तो यहाँ पे जीरो जीरो, ठीक है, और क्या लिखना है जीरो फोर वन, ठीक है। अब इसे हम देखते हैं, तो इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, करोड़। अब जो हमारा क्या है, सही अंक आ चुका है, ठीक है। तो आप इसे अल्प विराम लगाएंगे, तो तीन संख्या यहाँ पे आ रहा है, तो एक यहाँ पे एक अल्प विराम लगाएंगे, उसके बाद दो संख्या के बाद लगाएंगे, तो एक बार यहाँ लगेगा और एक यहाँ लगेगा, ठीक है। तो इस तरह से अल्प विराम का प्रयोग करेंगे। तो इस तरह से आंसर में भी लिखा जाएगा यहाँ पे नौ अल्प विराम जीरो पाँच अल्प विराम जीरो जीरो अल्प विराम जीरो चार एक, ठीक है। तो इस तरह से आंसर सभी का आएगा। अब चलिए नेक्स्ट सवाल बी नंबर की ओर, ठीक है। तो प्रश्न संख्या सी डी ई एक साथ क्वेश्चन को लिख लिए। अब चलिए प्रश्न संख्या सी में, ठीक है। तो प्रश्न संख्या सी को हल करते हैं, ठीक है। यहाँ लिखा हुआ है क्या, सात करोड़ बावन लाख इक्कीस हजार तीन सौ दो, ठीक है। तो चलिए इसे हम जो प्रश्न में लिखा हुआ है उसी अनुसार से हम इसे हल करते हैं। यहाँ लिखा हुआ है सात करोड़, तो यहाँ हम लिखेंगे सात, ठीक है। उसके बाद बावन लाख, तो यहाँ लिखेंगे हम बावन लाख इक्कीस हजार, तो यहाँ लिखेंगे इक्कीस हजार, हो गया, ठीक है, इक्कीस। उसके बाद तीन सौ दो, तो यहाँ लिखेंगे तीन सौ दो। अब हमें बोला गया था प्रश्न में कि सात करोड़, तो देखना है सात जो है सात करोड़ के स्थान पे है या नहीं। इकाई ढाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़, हाँ ये क्या है करोड़ पर आ चुका है, ठीक है। तो हम यहाँ क्या करना है, उसके बाद चेक करना है बावन लाख जो है, बावन जो संख्या है वो लाख पर है या नहीं। तो इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, हाँ ये भी संख्या क्या है पूर्ण रूप से आ चुकी है। तो इस तरह सभी संख्या आ चुकी होगी, ठीक है। तो चलिए आप इसे अल्प विराम लगाते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करना है, तीन संख्या के बाद लगाएंगे अल्प विराम, फिर यहाँ दो संख्या के बाद, फिर यहाँ दो संख्या के बाद। तो इस तरह से हमारा आंसर में भी हो जाएगा सात अल्प विराम बावन अल्प विराम इक्कीस, उसके बाद फिर हो जाएगा अल्प विराम तीन सौ तीन सौ दो, ठीक है। हमें आंसर में यही पूछ रहा था, है ना। तो चलिए प्रश्न संख्या अब डी को हल करते हैं। प्रश्न संख्या डी में है अंठावन मिलियन चार सौ तेईस हजार दो सौ दो। अब यहाँ पे दिया गया है मिलियन, मतलब ये जो है अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति में पूछ रहा है आंसर, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हमें क्या करना है, अंतर्राष्ट्रीय विधि से ही हल करना है, ठीक है। तो इसमें भी उसी प्रकार करेंगे जो प्रश्न संख्या सी में किए। चलिए पहले प्रश्न को हम यहाँ निकाल लेते हैं, ठीक। तो यहाँ में लिखना है अंठावन, तो यहाँ बोल रहा है अंठावन, तो यहाँ लिखना है क्या अंठावन, उसके बाद चार सौ तेईस, तो यहाँ लिखेंगे चार सौ तेईस, उसके बाद है, है कितना है दो सौ दो, तो यहाँ लिखना है दो सौ दो, ठीक है। तो अंतर्राष्ट्रीय विधि बनाने का जो नियम है उस पे जो अल्प विराम लगाया जाता है वो तीन तीन संख्या के बाद क्या होता है, अल्प विराम लगाया जाता है, ठीक है। तो ऐसे भी क्या करना है, तीन तीन संख्या के बाद अल्प विराम लगा देना है, ठीक है। तो चलिए इस तरह से हमारा ये आंसर हो गया। तो यहाँ लिख देते हैं अंठावन, ठीक है, उसके बाद अल्प विराम, फिर चार सौ तेईस, चार सौ तेईस, उसके बाद फिर अल्प विराम और दो सौ दो, दो सौ दो। आप चेक कर सकते हैं, आप यहाँ लिखा हुआ अंठावन मिलियन चार सौ तेईस, ठीक है। तो चार सौ तेईस क्या गया है हजार, देखिए तीन संख्या बन गई, बचा हुआ इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख यानी आ चुका है। तो चार सौ तेईस जो है क्या है यहाँ मेरा हजार हो चुकी है। उसके बाद दो सौ दो, तो दो सौ दो, ठीक है। तो इस तरह से प्रश्न संख्या डी भी आप हल कर पाए, ठीक है। तो चलिए प्रश्न संख्या ई, यहाँ लिखा हुआ है तेईस लाख तीस हजार दस, ठीक है। तो इसे भी हमें इसी तरह से हल करना है, ठीक। तो यहाँ भी हमें लिखना है तेईस
ठीक है। उसके बाद लिखना है तीस हजार, क्या लिखना है? तीस, तो यहाँ लिखना है हमें तीस, ठीक है। उसके बाद दस, तो दस लिखना है, तो यहाँ क्या करना है? दस लगाना है। अब हमें बोला गया था तेईस लाख, है ना, तो यहाँ देखेंगे कि तेईस जो है लाख के स्थान पे है या नहीं। तो देखिए गिनते हैं, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, मतलब ये सिंगल लाख पे है मेरा जो है तेईस, यहाँ है तेईस, मतलब तेईस जो होता है दो संख्या में, तो दो संख्या में होना चाहिए लाख, है ना, कि दस लाख में होना चाहिए, पर ये नहीं हो रहा है। तो क्या करना है, हमें यहाँ पे एक जीरो और लगा देना है, ठीक है। यानी यहाँ के बगल में और क्या करना है, एक जीरो लगा देना है, जिससे हमारा जो आज आ जाएगा, यहाँ यहाँ लगा देते हैं साइड में, ठीक है। तो इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, देखिए अब ये आ चुका है, ठीक है। तो अल्प विराम लगाते हैं आंसर में, ठीक है। यहाँ लगाते हैं तेईस अल्प विराम, फिर क्या हो गया तीस हजार, है ना, तो यहाँ लिखेंगे तीस, उसके बाद अल्प विराम, फिर जीरो, फिर एक, और ये लास्ट में बोला गया था दस, तो दस करेंगे, ठीक है। तो इस तरह से प्रश्न संख्या दो में क्वेश्चन नंबर ए और बी सी डी ई आप हल कर लिए, ठीक है। तो आशा है कि आप सभी क्वेश्चन को अच्छी तरीके से आप समझ चुके होंगे।